Hello everyone, this is Satyam Upadhyay and I welcome to all of you on my YouTube channel Durgam Vigyan Sansthana. Last lecture में हमने Green's Function में कुछ इम्पोर्टेंट पार्ट्स, इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टीज़ देखी थी। तो सबसे पहले तो हमने उसका डेफिनेशन देखा था कि कैसे ग्रीन फंक्शन की हेल्प से हम लोग non homogeneous linear differential equation को सॉल्व करते हैं। ओके, इसके बाद हमने उसका सॉल्यूशन देखा कि जो नॉन होमोजीनियस एलडीई होगा वो सॉल्यूशन, उसका सॉल्यूशन कैसे ग्रीन फंक्शन की हेल्प से लिखते हैं। तो वो डायरेक्टली हम लोग देखे थे कि वो इंटीग्रल होता है ऑफ Green's Function. ओके, तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि कैसे हम ग्रीन फंक्शन की हेल्प से आ, किसी भी differential non homogeneous differential equation का सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं। इसी के साथ साथ हम देखेंगे कि किसी भी नॉन होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए हम लोग ग्रीन फंक्शन कैसे फाइंड आउट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे दो चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये, हमको कोई डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखा होगा, उन्होंने पूछा होगा कि इसका हमें ग्रीन फंक्शन फाइंड आउट करना है और उस ग्रीन फंक्शन की हेल्प से हमें उस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन भी बताना है। ओके, तो सिंपली दो पार्ट्स हो गए। और कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं कि हमें ग्रीन फंक्शन दे रखा होता है और हमसे पूछा जाता है कि what is the solution of this differential equation. Okay, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन स्टेप बाय स्टेप, जो भी रहेगा बताते चलेंगे, देखते चलेंगे। ओके, इससे पहले अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि एक non homogeneous linear differential equation consider कर लेते हैं। ओके, तो ये वाला फॉर्म हम सभी ने लास्ट लेक्चर में पढ़ रखा है, तो सिंप्लिसिटी के लिए मैंने ये जो फॉर्म है वो यहाँ पे लिख लिया है। ओके, अब हम क्या करेंगे, अगर हमको अब आ, क्या फाइंड आउट करना है, basically green function find out करना है इस नॉन होमोजीनियस एलडीई के लिए। ओके, तो सबसे पहले क्या करना है, आरएचएस में जो हमें फंक्शन ऑफ एक्स दे रखा है उसको हम लोग पहले जीरो कंसीडर करके होमोजीनियस फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। ओके, और हमने कई बार आ, बताया है आपको कि ये जो फंक्शन होगा ये फंक्शन ऑफ एक्स भी हो सकता है और एक कांस्टेंट भी हो सकता है। ओके, तो यहाँ पे हम इसको जीरो कंसीडर कर लेंगे और इसको हम लोग पहले होमोजीनियस फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। ओके, ये हमने लिया और इसको जीरो कंसिडर किया और इसके बाद हमने इसको होमोजीनियस फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया। अब देखते हैं अब ये जो डिफरेंशियल ऑपरेटर था इसमें जो जो डेरिवेटिव प्रेजेंट थे वो हमने प्रीवियस लेक्चर में देखे थे। अब हमने इसका जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म है वो यहाँ पे लिख लिया। ओके, तो ये हमने इसको यहाँ पे लिखा। अब आप देखेंगे कि ये एक होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट हो गया है। यहाँ पे ए वन, ए टू और ए ज़ीरो कॉन्स्टेंट भी हो सकते हैं और फंक्शन ऑफ एक्स भी हो सकते हैं। ओके, तो अब हम देखेंगे इसके बाद हमने क्या करना है, इसका हम इंडिपेंडेंट सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे। जो इक्वेशन फाइव हमने कंसीडर किया है इसका इंडिपेंडेंट सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है। तो ये जब सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है, ओके, जब सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन है तो इसके दो सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेंगे, दो लीनियरली इंडिपेंडेंट सॉल्यूशन। ओके, तो हमने उनको कंसीडर किया y1 and y2 are two linearly independent solution of equation five. Okay, अब जब हमने ये दोनों सॉल्यूशन लीनियरली इंडिपेंडेंट सॉल्यूशन को कंसीडर कर लिया है तो जो हमारा कंप्लीट सॉल्यूशन होगा ऑफ इक्वेशन फाइव, ऑफ इक्वेशन फाइव कौन सी थी, ये वाली। ओके, तो हमारा इक्वेशन फाइव था, इसका जो कंप्लीट सॉल्यूशन होगा बेसिकली वो इन दोनों लीनियरली इंडिपेंडेंट सॉल्यूशंस का आ, क्या होगा, कॉम्बिनेशन होगा। तो हमने लिख लिया c one y one of x and c two y two of x, दोनों का सम कर लिया है। ओके, तो हमने इसको इक्वेशन सिक्स बोल दिया। इसके बाद यहाँ पे ये c one and c two confirm है कि ये न्यूमेरिकल कांस्टेंट ही होंगे, इनके ऊपर कोई भी कंडीशन नहीं है कि ये फंक्शन ऑफ एक्स होंगे। ओके, तो हमेशा आपको मेमोराइज रखना है कि ये हमेशा क्या रहेंगे, न्यूमेरिकल कांस्टेंट रहेंगे। ओके, अब इक्वेशन थर्ड जो था उसके अकॉर्डिंग जो हमारा Green's Function था वो एक प्रॉपर्टी फॉलो करता था। वो प्रॉपर्टी क्या था कि अगर हम डिफरेंशियल ऑपरेटर को ग्रीन फंक्शन पे ऑपरेट करवा दें तो हमको डायरेक्ट डेल्टा फंक्शन मिल जाएगा। ओके, तो जब डायरेक्ट डेल्टा फंक्शन मिल जाएगा तो हमने उस फॉर्म को यहाँ पे लिख लिया, इक्वेशन थ्री को यहाँ पे एक बार फिर से लिख लिया है। अब आप देखेंगे कि हम अब क्या करने वाले हैं, हम अभी अपनी सारी कैलकुलेशंस को x not equal to a point पे करने वाले हैं। ओके, तो अभी हम x इक्वल टू ज़ीरो को एक्सक्लूड कर रहे हैं, पर हम देखेंगे आने वाले अभी अपकमिंग क्या देखेंगे कि हम x इक्वल टू ज़ीरो को भी इंक्लूड कर लेंगे applying some boundary conditions. Okay, तो देखते हैं यहाँ से हमने इसको x, x equal to zero को एक्सक्लूड किया और बाकी सारे पॉइंट्स को हमने ले लिया। तब आप देखेंगे डायरेक्ट डेल्टा फंक्शन के प्रॉपर्टी से ये जब x not equal to a होता है तो ये ज़ीरो हो जाता है। ओके, तो ज़ीरो हो जाएगा। अब आप देखेंगे, देखो एक तो ये फॉर्म बन गया, ओके, और दूसरा हमारा ये वाला फॉर्म बन गया जो हमने अभी यहाँ कंसीडर किया था, ये वाला फॉर्म। ओके, तो ये जो इक्वेशन फाइव और इक्वेशन हमने इसको नाम दिया था Equation seven, equation five and equation seven के पास सिमिलर फॉर्म है। जब सिमिलर फॉर्म होगा तो दोनों के सॉल्यूशन भी क्या होंगे, सिमिलर होंगे। देखिए यहाँ पे लिख रखा है equation five and equation seven having same mathematical form, so they must have same general solution. Okay, तो जब जनरल सॉल्यूशन होगा तो हम इस इक्वेशन सेवन के लिए भी एक सॉल्यूशन डिफाइन कर सकते हैं इन सिमिलर वे जैसे हमने इक्वेशन फाइव के लिए डिफाइन किया था। ओके, तो आप देखना है आपने यहाँ पे, अब मैंने यहाँ पे क्या किया है देखेंगे। देखिए हमने क्या किया कि हम x not equal to a ले रहे हैं, तो x not equal to a में क्या रहेगा, एक तो वो पॉइंट्स होंगे जो a से छोटे होंगे और दूसरे वो पॉइंट्स होंगे जो a से बड़े होंगे। तो दोनों ही पॉइंट्स के लिए, दोनों ही साइड के जो नंबर लाइन होगी उसके उसके दोनों ही पॉइंट्स के लिए हमने क्या किया, अलग अलग दो ग्रीन फंक्शन फंक्शन का कॉम्बिनेशन कंसीडर कर लिया। X when x is less than to a, उसके लिए हमने ये जो ग्रीन फंक्शन लिखा वो लिखा है a one y one of x plus a two y two of x. Okay, तो ये कंडीशन किसके लिए है, x is less than to a. Okay, अब वो x is greater than to a होगा जब, तब क्या है, रहने वाला है इसका सॉल्यूशन, तब इसका सॉल्यूशन रहने वाला है b one y one of x plus b two y two of x. Okay, तो ये इसका सेकंड कंबाइंड फॉर्म हो गया। अब देखिए ये इसका जनरल सॉल्यूशन है, तो ये हमारा ग्रीन फंक्शन का जनरल फॉर्म हो गया। और बेसिकली यहाँ पे हम जो सिंबल यूज़ कर रहे हैं a one, a two, b one, b two, basically ये कांस्टेंट नहीं है। ओके, तो ये कांस्टेंट नहीं है, ये वेरिएबल भी हो सकते हैं। ओके, वेरिएबल हो नहीं सकते हैं, वेरिएबल होंगे। ओके, तो ये वेरिएबल होने वाले हैं और इनका जो हम वैल्यू, जो भी फंक्शनैलिटी है वो कैसे फाइंड आउट करेंगे, वो हम ऐसे फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पे हम बाउंड्री कंडीशंस की हेल्प से जो भी इनका वैल्यू रहने वाला है वो फाइंड आउट करेंगे। ओके, तो यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिख रखी है कि here a one, a two, b one, b two are not constant, these are function of a. Okay, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको मेमोराइज रखिएगा। देखिए याद तो करना पड़ेगा, मैंने भी याद किया है, आपको भी याद करना पड़ेगा। कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो मेमोराइज करने पड़ेंगे, क्योंकि ग्रीन फंक्शन से आ, अभी रिसेंटली एग्ज़ाम में क्वेश्चन नहीं आए हैं, पर काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स में आए भी हैं। मैं CSIR की बात कर रहा हूँ, पर आने वाले एग्ज़ाम में क्वेश्चन आएगा, आप ये मान के चलिए, और आना ही है, क्योंकि ग्रीन फंक्शन बेसिकली बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और एक टूल है हमारे Mathematical Physics में, जिसका यूज़ हम क्वांटम मैकेनिक्स हो गया या फिर स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स हो गया और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी में भी इसका यूज़ करते हैं और इसी के साथ साथ हम लोग क्वांटम जो मैकेनिक्स रहता है उसमें स्कैटरिंग थ्योरी में वॉन अप्रोक्सीमेशन, इन सभी में इसका यूज़ करते हैं। ओके, तो आपको ये पढ़ना पड़ेगा, कुछ पॉइंट्स को मेमोराइज करना पड़ेगा कि कैसे कैसे फाइंड आउट करते हैं सॉल्यूशन किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए, ग्रीन फंक्शन कैसे निकालते हैं। ओके, हालांकि मैं जब ये पूरा जब टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद इसको थोड़ा सा फिजिक्स से भी रिलेट करके बता देंगे कि कैसे हम लोग फिजिक्स में इसका यूज़ करते हैं। ओके, तो अभी हम लोग देखते हैं, यहाँ पे हमने यहाँ तक देख लिया कि जो ये फोर हमें दे रखे हैं टर्म्स, ये बेसिकली फंक्शन ऑफ ए रहने वाले हैं। ओके, तो अब हमारे माइंड में एक क्वेश्चन आता है कि how to find these terms. Okay, तो ए वन ए टू और बी वन बी टू को कैसे फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि जो ग्रीन फंक्शन रहेगा हमारा, वो यहाँ पे जो कंडीशंस रहेंगी फोर कंडीशंस को सेटिस्फाई करेगा। और फोर कंडीशंस हैं हमारी, स्टेप बाय स्टेप देखेंगे वन बाय वन कौन कौन सी कंडीशन है। ओके, तो सबसे पहला जो कंडीशन है वो है green function satisfied the first boundary condition given for y x. Okay, अब देखिए जो भी boundary condition, first boundary condition y of x के लिए दिया रहेगा वो सेम प्रॉपर्टी हमारा ग्रीन फंक्शन सेटिस्फाई करेगा। क्यों सेटिस्फाई करेगा ये भी आपको सोचना चाहिए। इसका रीज़न ये है कि जब हम जनरल सॉल्यूशन लिख रहे थे, आपने ध्यान होगा कि इक्वेशन फाइव एंड इक्वेशन सेवन हमने लिखा था कि दोनों ही सेम फॉर्म में है, मैथमेटिकल फॉर्म दोनों का सेम है, तो हम ये मान सकते हैं कि इनका जनरल सॉल्यूशन भी सेम होगा। जनरल सॉल्यूशन तभी सेम हो सकता है अगर ग्रीन फंक्शन भी उन प्रॉपर्टीज़ और उन बाउंड्री कंडीशंस को फॉलो करे जो हमें वाई ऑफ एक्स के लिए दे रखी हैं। इसीलिए हमने ये पॉइंट यहाँ पे लिखा है। सेकंड पॉइंट, जो सेकंड कंडीशन है जिसको ग्रीन फंक्शन फॉलो करता है वो है हमारा कि सेकंड बाउंड्री कंडीशन भी दे रखा होगा तो वो भी ग्रीन फंक्शन सेटिस्फाई करेगा। अब आने वाली दो प्रॉपर्टीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन प्रॉपर्टीज़ की हेल्प से एग्जामिनेशन का कोई भी क्वेश्चन हो आप सॉल्व कर लेते हैं 80%। ओके, तो 80% हो सकता है क्वेश्चन इजी हो तो केवल दो ही प्रॉपर्टी से सॉल्व हो जाए। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट हमारी जो थर्ड प्रॉपर्टी है वो क्या है कि when we talk about at x equal to a, previous what we did, we excluded x equal to a. Okay, तो हमने x equal to a को एक्सक्लूड किया था और x not equal to a को इंक्लूड किया था अपने थ्योरी पार्ट में। बट अब हम क्या कर रहे हैं इन इस कंडीशन थर्ड में X equal to a को भी इंक्लूड कर ले रहे हैं। मैंने पहले भी कहा था कि अभी हमने x इंक्लूड किया है, आगे इंक्लूड कर लेंगे, तो यहाँ पे हमने इसको इंक्लूड कर लिया। तो इंक्लूड कैसे किया, हमने बताया कि जब x equal to a point आएगा तब हमारा ग्रीन फंक्शन कॉन्टिन्यूस हो जाएगा। ये कंडीशंस हैं ग्रीन फंक्शन के लिए जिन्हें ग्रीन फंक्शन सेटिस्फाई करता है और फॉलो करता है। ओके, तो जो कॉन्टिन्यूटी का जो कंडीशन रहता है वो आप सभी को पता है कि जब हम x टेंडिंग टू जब हमारा रहता है a प्लस ये और x tending to a minus, ये दोनों ही इक्वल रहते हैं। ओके, तो R H L and L H L आपने पढ़ा होगा, ये दोनों इक्वल रहते हैं, right hand limit and left hand limit. Okay, तो ये हमारा थर्ड कंडीशन था। अब फोर्थ कंडीशन इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर काम मतलब हमारा क्वेश्चन सॉल्व थर्ड वाली कंडीशन से नहीं हो रहा है तो हम लोग फोर्थ कंडीशन का यूज़ करके क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो फोर्थ कंडीशन क्या कहता है? फोर्थ कंडीशन कहता है कि derivative of green function with respect to x has a discontinuity of a magnitude of 1 by a2 function a at x equal to a। Okay, अब यहाँ पे आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है कि अब यहाँ पे a2 क्या है। ओके, तो आपने प्रीवियस जब हमने देखा था तो हमने एक जो non homogeneous differential equation use की थी उसमें a2 सेकंड डेरिवेटिव का कॉफिशिएंट था, तो ये उसका कॉफिशिएंट हमने यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। ओके, तो ये कॉफिशिएंट उसका है और उसमें फंक्शन ऑफ x था तो हम उसमें x इक्वल टू ए रख देंगे। अगर कांस्टेंट होगा तो x इक्वल टू ए रखने की ज़रूरत नहीं है, कहाँ रखेंगे उसमें तो कुछ दिया ही नहीं होगा, कांस्टेंट होगा। ओके, तो अगर दिया है तब रखना है, नहीं दिया है तो कोई बात नहीं। ओके, तो यहाँ पे डिसकंटिन्यूटी जो रहता है, अमाउंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी, वो इस फॉर्म में लिखते हैं हम लोग, और ये किसके इक्वल होता है, one upon a two. Okay, और फंक्शन ऑफ ए। तो ये अमाउंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी का फॉर्मूला हो गया और साथ ही साथ फोर्थ कंडीशन भी हो गया। आप लोग इसे एक बार मेमोराइज करेंगे। देखिए third and fourth most important condition है और फर्स्ट एंड सेकंड अगर आप नहीं भी अप्लाई करेंगे तो भी कोई बात नहीं, वैसे थर्ड एंड फोर्थ से आप राइट ऑप्शन और क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके, तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हमें क्वेश्चन का केवल आंसर ही फाइंड आउट नहीं करना है। अगर ऐसा करना है तो, तो बस पाँच मिनट लगता है, ग्रीन फंक्शन कंप्लीट हो जाता है। हमने हमें क्या करना है, अगर हम रिसर्च वगैरह के लिए जाएंगे तो वहाँ जाके पछताना ना पड़े कि काश अपनी एमएससी या फिर एमएससी के बाद जो भी ड्रॉप दिया था उसमें ग्रीन फंक्शन ठीक से पढ़ लिया होता, आज दोबारा नहीं पढ़ना पड़ता। तो इससे अच्छा है कि अभी पढ़ लीजिए। ओके, तो ग्रीन फंक्शन फाइंड आउट करना भी आना चाहिए और ग्रीन फंक्शन अप्लाई करके डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन भी निकालना आना चाहिए। ओके, तो इसके लिए स्टेप बाय स्टेप हम लोग देखेंगे। और अभी हमने देखा कि कैसे हम लोग फोर कंडीशंस को अप्लाई, मतलब कैसे हम लोग फोर कंडीशंस को लिखते हैं, और अब हम देखेंगे कैसे इनको अप्लाई करते हैं। ओके, तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी लिख रखे हैं और जो जो मैंने बताया है वो सब कुछ यहाँ पे दे रखा है, वो मैंने वर्ड्स में बता दिया, वो मैंने यहाँ लिख भी रखा है, आप लोग यहाँ से देख लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो अब तक मैंने पढ़ाया है उसको एक बार समराइज़ किया है, आप लोग देखेंगे एक बार। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि एक डिफरेंशियल इक्वेशन हमें दे रखा होता है, डिफरेंशियल इक्वेशन का जो फॉर्म रहेगा वो नॉन होमोजीनियस रहेगा। नॉन होमोजीनियस को हम लोग क्या करेंगे, होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन में कन्वर्ट कर लेंगे और उसमें कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसको जीरो करके आर एच एस जो रहेगा उसको जीरो कर देंगे तो हमारा होमोजीनियस फॉर्म मिल जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, इस डिफरेंशियल इक्वेशन का linearly independent solution find out करेंगे और इसकी हेल्प से हम ग्रीन फंक्शन को लिख लेंगे। इस तरीके से लिख सकते हैं। यहाँ पे कैपिटल ए कैपिटल वी जो भी बाउंड्री कंडीशंस दे रखी होंगी इस वाली नॉन होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए, वो यहाँ पे हम लोग यूज़ करने वाले हैं। और यहाँ पे फिर क्या करेंगे, इन ए और बी को फाइंड आउट करेंगे यूजिंग गिवन बाउंड्री कंडीशन। इसके बाद A one A two V one V two इनको फाइंड आउट कर लेंगे, बस हमें ग्रीन फंक्शन मिल जाएगा, यहाँ पे रख देंगे। ओके, तो ये होल समरी हो गई इसकी जो जो अभी तक मैंने पढ़ाया है और आपने पढ़ा है। ओके, तो एक बार फिर से आप लोग इसको पढ़ लीजिए, अगर नहीं समझ में आए तो लेक्चर को रिवाइंड करके देख लीजिए, फिर भी समझ में नहीं आया तो आप मेल कर सकते हैं, मेल दिया रहेगा और डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। Thank you so much. अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम लोग ग्रीन फंक्शन फाइंड आउट करते हैं। ओके, अभी तक तो हमने थ्योरी पार्ट देखा, अब हम एक डिफरेंशियल इक्वेशन लेंगे और उस डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए ग्रीन फंक्शन फाइंड आउट करेंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, आ, उस ग्रीन फंक्शन की हेल्प से उस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन फाइंड आउट करेंगे। ओके, तो ये अगले लेक्चर में देखते हैं। तब तक के लिए thank you so much. Video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, स्वस्थ रहिए।